आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solutions पाओ। Download now.
Question में दे रखा है इफ ये जो ग्रेटेस्ट integer फंक्शन है, ठीक है, ये बोल रखा है कि इसको ये जो x बिग ब्रैकेट के अंदर है ये ग्रेटेस्ट integer फंक्शन है जो कि होता है greatest integer less than equal to x के इक्वल, ठीक है। तो बोला domain of f(x बताओ। F x हमारा है one upon square root of greatest integer function of x square minus seven times greatest integer function of x plus twelve, ठीक है। तो इसका डोमेन हमें बताना है। देखो डोमेन बताने के लिए सबसे पहले अपन देखें तो स्क्वायर रूट वाली जो क्वांटिटी है वो क्या होनी चाहिए, इस क्वांटिटी को हमेशा क्या होना पड़ेगा, greater than equal to zero define होने के लिए, ठीक है। अब देखते हैं इसके अंदर, ठीक है, तो इसके अंदर अगर मैं देखूं तो यहाँ पे वन डिवाइड बाय समथिंग है, तो वन डिवाइड बाय समथिंग ये हमारा डिनोमिनेटर कभी भी जीरो नहीं हो सकता, डिनोमिनेटर कांट बी जीरो, ठीक है। तो यहाँ पे बोल रखा था greater than equal to zero होगा जब स्क्वायर रूट वाली क्वांटिटी को डिफाइन होना है, और सेकंड चीज बोला डिनोमिनेटर हमारा जीरो के इक्वल नहीं हो सकता, तो दोनों का इंटरसेक्शन पार्ट ले ले तो सिर्फ बचा ग्रेटर देन जीरो, यानी कि ये जो स्क्वायर रूट के अंदर जो क्वांटिटी है वो हमारी इक्वल टू जीरो नहीं बन सकती, सिर्फ ग्रेटर देन जीरो होने पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ से अपन देखें तो हमें कंडीशन क्या मिल गया डोमेन के लिए कि जी I F of x का square minus seven times G I F of x plus twelve को होना पड़ेगा ग्रेटर देन जीरो। ये कंडीशन मिल गया डोमेन को डिफाइन होने के लिए, ठीक है, यानी कि डोमेन सिर्फ यही होगा, ठीक है। तो यहाँ से अपन इसको मैं जी एफ ऑफ एक्स को अगर मैं टी बोल दूं तो ये लिखा हुआ है टी का square minus seven t plus twelve greater than zero, ऐसा कुछ लिखा हुआ है। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे t square minus seven t को ऐसे स्प्लिट करता हूँ कि इसका सम माइनस सेवन टी रहे लेकिन हमारा प्रोडक्ट फर्स्ट और लास्ट के मल्टीप्लीकेशन यानी कि ट्वेल्व टी स्क्वायर के इक्वल आ जाए। तो इसको मैं माइनस फोर टी और माइनस थ्री टी बोल सकता हूँ, और ये plus twelve greater than zero, first two से हमारा टी कॉमन आ जाएगा तो t minus four, last two से माइनस थ्री कॉमन ले लो तो t minus four greater than zero, तो अब दोनों से टी माइनस फोर हमारा कॉमन आया, अंदर बच गया t minus three greater than zero, ऐसा कुछ बच गया, ठीक है। अब देखो यहाँ से इसको अगर अपन नंबर लाइन पे देखें तो ये नंबर लाइन है हमारा, ठीक है, और ये हमारा थ्री होता है, ये हमारा फोर होता है, ठीक है। अगर मैं फोर से राइट हैंड साइड कोई भी वैल्यू फाइव उठा लेता हूँ तो उस समय ये इंटरवल मेरा पॉजिटिव आएगा। देखो फाइव माइनस फोर और फाइव माइनस थ्री एक पॉजिटिव नंबर आएगा। उसके बाद अल्टरनेट हमारा साइन चेंज होता है लाइन डायग्राम में, ये हमें पता है, तो ये इंटरवल नेगेटिव और ये इंटरवल पॉजिटिव। हमें चाहिए पॉजिटिव इंटरवल, तो पॉजिटिव इंटरवल यानी कि ये इंटरवल चाहिए और ये इंटरवल चाहिए, ठीक है। तो बेसिकली टी बिलोंग करेगा, ठीक है, t belongs to all real number except कौन सा इंटरवल हमें नहीं चाहिए, तो थ्री से फोर, ठीक है, तो थ्री से फोर एक्सेप्ट थ्री से फोर, बाकी सारा हमारा रियल नंबर बिलोंग करेगा टी में। इससे यही कंक्लूजन निकल रहा है कि थ्री से फोर हमारा एक्सेप्टेबल रीजन नहीं है, ठीक है। तो ये हमारा आ गया टी। अब टी हमने किसको माना था, टी माना था जी I F of x को, ठीक है। तो ये हो जाएगा, तो जी I F of x हमारा थ्री से फोर नहीं हो सकता, ठीक है, तो थ्री या फोर या थ्री से फोर के बीच नहीं हो सकता, ठीक है, बाकी सारा रियल नंबर हो सकता है। देखो थ्री कब बनेगा, ये हमारा वैल्यू थ्री कब बनेगा ये अपन पता करते हैं। जब मेरा एक्स थ्री से लेके फोर तक बिलोंग कर रहा होगा तब अपन जानते हैं कि जो जी एफ ऑफ एक्स होता है वो हमारा लेफ्ट वाला नियरेस्ट integer होता है, यानी कि थ्री हो जाएगा, ठीक है, उस समय, यानी कि ये इंटरवल हमारा नहीं हो सकता, ठीक है। दूसरा अपन देखें तो फोर कब बनेगा ये? फोर तभी बनेगा जब मेरा एक्स बिलोंग कर रहा होगा फोर से लेके फाइव तक, ठीक है। तो फोर से फाइव तक अगर मेरा एक्स बिलोंग कर रहा है उस समय जी एफ ऑफ एक्स हमारा क्या हो जाएगा, फोर के इक्वल, यानी कि लेफ्ट वाला नियरेस्ट integer, ठीक है। तो हमारा फोर भी एक्सेप्टेबल नहीं था, यानी कि ये दो रीजन हमारा एक्सेप्टेबल नहीं है, ठीक है, ये दो रीजन हमारा एक्सेप्टेबल नहीं है, ओके। तो इसका मतलब यहाँ से अपन बोल सकते हैं कि जो हमारा x है वो हमारा बिलोंग कर रहा होगा माइनस इन्फिनिटी से लेके, ठीक है, माइनस इन्फिनिटी से लेके थ्री तक, ठीक है। थ्री को मैंने छोड़ा है, यहाँ पे ओपन इंटरवल लगाया है, ठीक है, यूनियन। अब देखो फोर से फाइव वाला भी इंटरवल हमारा एक्सेप्टेबल नहीं है और थ्री से फोर वाला भी इंटरवल एक्सेप्टेबल नहीं है, मतलब टोटल इन दोनों को कंबाइन करके मैं लिखूँ तो ये हो जाएगा थ्री से लेके, ठीक है, एक्स मेरा फाइव तक नहीं हो सकता, ओके। अब यहाँ पे फाइव को इसने इंक्लूड नहीं किया है, फाइव से छोटा हो सकता है नंबर, इसमें जो पॉसिबल नहीं है, तो फाइव को तो इंक्लूड नहीं किया गया है, तो इसमें फाइव इंक्लूड हो जाएगा, ठीक है। तो फाइव से लेके इन्फिनिटी तक ये हमारा एक्स का पॉसिबल वैल्यू आ गया, ठीक है। तो ये हमारा डोमेन बन जाएगा जिसके लिए ये फंक्शन डिफाइन होगा। देखते हैं कौन सा ऑप्शन सही हो रहा है, माइनस इन्फिनिटी से थ्री और फाइव से इन्फिनिटी, ठीक है। तो माइनस इन्फिनिटी से थ्री और यहाँ पे फाइव से इन्फिनिटी और फाइव पे हमारा देखो क्लोज इंटरवल लगा हुआ है, ठीक है, और थ्री पे ओपन इंटरवल लगा हुआ है, तो ऑप्शन वन क्या हो जाएगा, करेक्ट। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।